हेलो दोस्तों, यूट्यूब के हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आइए इस टीवी में देखते हैं, हमारे पास एक चौदह इंच का टीवी है और इसमें प्रॉब्लम है कि इसका पावर सप्लाई ख़राब है और पहले तो कस्टमर के हिसाब से और इसको देखते हैं और पहले पावर चेक करते हैं और देखते हैं क्या इसमें दिक्कत है। तो हमने अभी पावर देना शुरू करते हैं और देखेंगे उनके हिसाब से कि पावर सप्लाई ख़राब है, जो भी मतलब पावर लाइन नहीं आता है तो जो भी हो हम अपना हिसाब से तरीके से देखते हैं और चेक करते हैं। और ये अपना ये चौदह इंच का टीवी है और आज इसको देखते हैं, ये बैक खोल लिए हैं पहले, आपको पूरा डिटेल में नहीं खोल के दिखा। और पावर सप्लाई का जो ट्रांजिस्टर होता है और उसका हीट सिंक होता है, हमने खोल लिए हैं ताकि हमको काम करने में आसान होता है। तो ये हमारा हीट सिंक और ये ट्रांजिस्टर, और इसको पहले खोल लेते हैं और उसको खोलने के बाद पावर सप्लाई में काम करने में आसान होता है। तो आइए आज देखते हैं किस टाइप से करना पड़ता है, उसको चेक करेंगे और देखते हैं और ये चेक करते हैं। ये हमारा हीट सिंक खोल दिया ताकि उसे काम करने में बड़ी आसान होता है। तो इसको बारीकी से चेक करेंगे और इसको step by step bataenge और dikhayenge आपको। तो इसमें देखिए, पहले ट्रांजिस्टर कभी शॉर्ट या सर्किट होने से पहले आप उसको निकाल लीजिए और निकालने से पहले चेक कीजिए और मीटर से चेक करने के बाद ही आप ट्रांजिस्टर को डालिए ताकि उड़ने का चांसेस बहुत कम रहता है। तो हम उसी तरीके से बताएंगे ताकि आपको लोग को दिक्कत ना हो और ख़राब नहीं होगा। तो शॉर्ट सर्किट होने का संभावना कम होता है। तो पहले आप step by step चेक करते हैं। तो पहले हमने मीटर लगाए और इसको पहले ये ट्रांजिस्टर जो होता है अड़तीस जीरो सात और ये इधर दस पंद्रह का ट्रांजिस्टर दो का लगा रहता है। तो इसी अधिकतर इसी कारण से ट्रांजिस्टर उड़ने का चांस होता है, अधिकतर उड़ जाता है या शॉर्ट सर्किट जैसे भी हो किसी कंडीशन से पावर सप्लाई ड्रॉप हो जाता है। तो पहले इसको step by step चेक करते हैं और देखते हैं इसको क्या दिक्कत है। तो पहले इसका पावर दे के इसको वोल्टेज चेक करेंगे और उसके बाद मैनुअली चेक करेंगे इससे। तो पहले चेक करते हैं और ये हमने पहले पावर देते हैं, देखते हैं उसका क्या रिजल्ट निकलता है। तो हमने पावर दे चुके हैं और इसका वोल्टेज अब step by step चेक करेंगे ताकि ट्रांजिस्टर कभी भी लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो पावर दिए और इसको फर्स्ट यानी पहले इसको चेक करते हैं। ये हमारा जो कंडेंसर है इसमें वोल्टेज पहले चेक करते हैं कितना आता है कि नहीं। ये तीन सौ चौबीस वोल्ट के आसपास आ गया है। और ये पहले मैनुअली फर्स्ट चेक करते हैं इस पर और इसको जो कलेक्टर में वोल्टेज आता है वहाँ भी सही पहुँच रहा है।
और नेक्स्ट बेस में वोल्टेज एक वोल्ट के आसपास होना चाहिए ताकि आपका ट्रांजिस्टर शॉर्ट सर्किट होने का चांस कम होता है, और एक वोल्ट से ज़्यादा हो जाएगा तो आपका ख़राब होना हंड्रेड परसेंट चांस है। तो ये बेस वोल्ट में चेक करेंगे तो जो कि बेस वोल्ट कितना आता है, बेस वोल्ट यानी एक वोल्ट के आसपास होना चाहिए। तो हम पहले इसको दस, सॉरी बीस वोल्ट के रेंज पे लगाते हैं मल्टीमीटर को, और ग्राउंड पे लगा के यानी कंडेंसर का माइनस पॉइंट पे लगा के इसको चेक करते हैं। और इसमें देखिए वोल्टेज बारह मतलब जीरो पॉइंट बारह या तेरह के आसपास आ रहा है, लेकिन इसमें इतना नहीं आना चाहिए, इसका जीरो पॉइंट सिक्स फाइव या सिक्स प्लस होना चाहिए। तो उसी हिसाब से वो ट्रांजिस्टर स्विचिंग करना शुरू करता है। तो फिर बाद में देखते हैं इसका वोल्टेज वहाँ तक नहीं आ रहा तो इसका कहाँ से प्रॉब्लम है उसको चेक करेंगे। तो ये ट्रांजिस्टर पहले दोनों को चेक करेंगे और उसके बाद देखते हैं इसमें क्या दिक्कत होगा। दोनों ट्रांजिस्टर को पहले वोल्टेज तो इसमें तो जो वो रेजिस्टेंस है 220 220 पहले इस वोल्टेज से शुरू करते हैं। तो पहले देखिए पहला वाला जो रेजिस्टेंस है वोल्टेज उसका आउटपुट आगे बढ़ रहा है कि नहीं वो देखते रहते हैं। सॉरी, इसमें वोल्टेज का रेंज थोड़ा बढ़ा देते हैं, यानी पहले 20 में था, अब इसको 200 या 500 500 में लगा देते हैं ताकि उसको पावर के हिसाब से। ये देखिए इसमें कंडेंसर में हमारा वोल्टेज ठीक है और इसका देखिए एक सत्तर बहत्तर तिहत्तर के पहला रेजिस्टेंस में आ रहा, आ रहा है। और नेक्स्ट दूसरा रेजिस्टेंस पे चेक करते हैं तो इसमें देखते हैं वोल्टेज कितना आ रहा है। इसमें देखिए कितना आ रहा है, पंद्रह के आसपास आ रहा है, लेकिन ये पंद्रह में इसका सही काम नहीं हो पाएगा। तो इसका वोल्टेज कम से कम अठारह प्लस होना चाहिए, अठारह से बीस के आसपास, तो भी ये अपना स्विचिंग कराना स्विचिंग कर सकता है। तो अभी देखेंगे फिर से ये वोल्टेज कम हो रहा है। तो कभी भी step by step काम करने से आपको ट्रांजिस्टर शॉर्ट और पावर सप्लाई सही काम से सही काम कर सकता है। तो इसी को देखते हैं। और ये जो ट्रांजिस्टर दोनों को निकालेंगे, पहले चेक करेंगे बारीकी से क्या क्या दिक्कत है इसमें। तो एक दस पंद्रह का है और एक है आपका अड़तीस जीरो सात। तो ये प्लग हमने निकाल लिए हैं और यहाँ से फिर इसको चेक करेंगे और इसका जो इसको पहले डिस्चार्ज कर लेते हैं और डिस्चार्ज करने के बाद ट्रांजिस्टर देखें कि इसमें क्या खराबी है। तो पहले इसमें चेक करते हैं और देखते हैं कौन सा ट्रांजिस्टर ख़राब है या रेजिस्टेंस या डायोड जो भी ख़राब है उसको चेक करते हैं, क्योंकि इसके हिसाब से वोल्टेज सही नहीं जा रहा। तो बारीकी से चेक करते हैं step by step. तो ये डायोड मोड में लगा लेते हैं और लगाने के बाद इसको हम लोग चेक करेंगे और देखते हैं क्या दिक्कत है इसमें, कौन सा ट्रांजिस्टर या डायोड या रेजिस्टेंस जो भी प्रॉब्लम है इसमें हम लोग का वो वोल्टेज जो नहीं बढ़ रहा है। तो क्लियरेंस हो जाएगा। तो ये पहले अड़तीस ज़ीरो सात को चेक करते हैं, डायोड मोड है लगा के। तो ये हमारा बेस टू कलेक्टर में चेक करते हैं। तो दोनों में देखते हैं इसमें क्या रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, शॉर्ट है सर, शॉर्ट है या ओपन है। तो इसमें कभी-कभी पता चलता है ही नहीं कि शॉर्ट है या सर्किट है। कभी-कभी वीक होने के पास ट्रांजिस्टर पता नहीं चलता है। तो इसी कारण से बेहतर होगा कि ट्रांजिस्टर को निकाल के दूसरा लगाया जाए। तो इसको चेक करने से तो कोई पता नहीं चलता है, चेक करने से वैल्यू कोई दिक्कत नहीं, मुझे लगता है कि ट्रांजिस्टर ठीक है। तो इसी कारण से इसको पहले हम लोग दिखाई तो ठीक ठाक लग रहा है। देखिए इसका रेजिस्टेंस ठीक बता रहा है, वैल्यू जो होता है सेम, ना शॉर्ट है ना ओपन है, ये अपना हिसाब से मल्टीमीटर में सही दर्शा रहा है। और देखते हैं इसको। और नेक्स्ट दूसरा ट्रांजिस्टर जो दस पंद्रह का है वो भी सेम वैसे है, उसको भी देखते हैं चेक करके, अगर लगे शक होगा तो उसमें भी चेंज करके देखेंगे। और यहाँ से पावर वहाँ तक जाता है जो एक वोल्ट के आसपास आप चेक कर सकते हैं, एक वोल्ट के आसपास होना चाहिए, हाफ से प्लस यानी सेवेंटी फाइव परसेंट होना चाहिए। सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव, सेवेंटी के आसपास जीरो पॉइंट हो जाता है तो आपका काम करना शुरू हो जाता है। ये देखिए हमने ट्रांजिस्टर निकाले हैं और इसको चेक करते हैं। ट्रांजिस्टर देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम तो उसमें जैसे मल्टीमीटर चेक किया तो उसमें पता ही नहीं चलता है कि शॉर्ट है या ओपन है। तो देखते हैं इसका बाहर निकाल के चेक करते हैं फिर भी। ये देखिए रेजिस्टेंस अपना जगह में सही है, दोनों को वैल्यू चेक देखिए मॉनिटर में दिख रहा है, इसमें तो पता नहीं चलता है, सेम ठीक है। तो ट्रांजिस्टर इसमें तो ठीक ही लग रहा है, तो इससे बेहतर होगा कि इस नया ट्रांजिस्टर डाल देते हैं और उसमें उसको चेक करेंगे, क्योंकि कभी-कभी वीक होने से मल्टीमीटर आपको ठीक से नहीं दर्शाता है। तो इसको निकालेंगे और दूसरा लगा निकाल चुके हैं सॉरी, तो फिर अब नया डालेंगे। तो ये हमारा ट्रांजिस्टर दूसरा वाला, और इसको डाल के चेक करते हैं। और डालने के बाद फिर step by step voltage check करेंगे और फिर देखते हैं अगर सही है तो फिर इसका ट्रांजिस्टर लगाएंगे सत्रह दस या फिर अठारह सौ दो लगता है, जो भी अपने हिसाब से अच्छा लगे लगा सकते हैं उसमें। तो इसको देखते हैं, अब सोल्डिंग करके फिर लगा दिए हैं और सोल्डिंग कर लेते हैं थोड़ा सा, और उसके ऊपर भी वोल्टेज फिर से चेक करेंगे, अगर सही रहा तो इसको ट्रांजिस्टर लगाएंगे। वोल्टेज पहले चेक करेंगे, क्योंकि वोल्टेज अगर सही वहाँ तक नहीं पहुँचता तो फिर ट्रांजिस्टर नहीं लगाएंगे। पहले तो बेस वोल्ट पहले चेक करेंगे। बेस वोल्ट सही रहेगा तो आपका काम सही होगा, अन्यथा आपको ट्रांजिस्टर शॉर्ट सर्किट होने का संभावना ज़्यादा रहता है। तो हमारे हिसाब से पावर साइकिल सप्लाई कभी भी ख़राब होता है तो हमारे हिसाब से step by step इस टाइप से चेक करने से आपका ट्रांजिस्टर ख़राब होने का चांस कम रहता है। तो आप भी इस टाइप से कर सकते हैं। और इस हमने ट्रांजिस्टर लगा दिए और फिर अभी पावर देते हैं और फिर दोहराते हैं इसको चेक करके किस टाइप से आ रहा है। हमने पावर दे चुके हैं और इसको step by step चेक करते हैं। और ये अपने जो कंडेंसर होता है दो तीन सौ वोल्ट के आसपास जो आता है इसको पहले चेक करते हैं। ये देखिए तीन सौ पच्चीस के आसपास वोल्टेज आ रहा है। और इसको फिर कलेक्टर यानी बेस वोल्ट हम चेक करेंगे कि हमारा यहाँ ठीक हुआ या नहीं हुआ। पहले इसमें देखिए, पहले पंद्रह सोलह था, अभी अठारह प्लस हो जा रहा वोल्टेज, तो ये अठारह कम से कम होना चाहिए। ये रेजिस्टेंस दो दो सौ बीस, दो सौ बीस का जो सीरीज में लगा हुआ रहता है, आप इसमें दूसरा वाला में आप चेक कर सकते हैं। अगर अठारह वोल्ट इसमें मिला तो सोचिए कि यहाँ का काम ठीक ठाक जा रहा है और अब ट्रांजिस्टर में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है या फिर और आखिरी इसमें देखते हैं कि इसमें बेस का वोल्टेज जो होना चाहिए वो एक्चुअली हुआ या नहीं हुआ। तो हमने चेक कर लेते हैं और उसमें रेंज बीस के रेंज में लगा दिए हैं और इसको रेंज इसको लगा देखते हैं। और ये देखिए हमारा fifteen zero point five nine के आसपास यानी साठ के आसपास हो रहा है, लेकिन लगभग लगभग ठीक ठाक है। तो हमारा ये ट्रांजिस्टर स्विचिंग कर सकता है। और ये हमारा अगर आपके पास मैनुअल भी मीटर है तो आप इसमें से काम ले सकते हैं। डिजिटल मीटर किसी को समझ में नहीं आता तो कोई दिक्कत नहीं, और मैनुअल मीटर से भी इसको वोल्टेज का रेंज में आप चेक कर सकते हैं। तो इसको पहले आप एसी वोल्ट में रेंज में सेटिंग कीजिएगा और दस वोल्ट के एसी में, और इसमें देखिएगा कि वन वोल्ट के आसपास होना चाहिए। उसमें कांटा थोड़ा सा भी हिल गया तो समझिए कि हमारा आप ट्रांजिस्टर लगाने का योग्य है, यानी लगा सकते हैं। तो हमने इसे पावर दिए हैं और इसे मैनुअल मीटर में आप कैसे चेक करते हैं इसको भी दिखाते हैं। ये लास्ट वाला जो खाली बेस वोल्ट चेक करने के लिए, क्योंकि इसमें आसान होता है तो उसी के हिसाब दिखाते हैं। तो पहले चेक कर लेते हैं कि हमारा इसमें मीटर काम कर रहा है कि नहीं, पहले इसलिए चलिए रीडिंग तो ठीक जा रहा है। तो इसको हम बेस वोल्ट चेक करते हैं और इसमें देखिए कांटा कहाँ तक हिल रहा है, हिल रहा कि नहीं देखते हैं। इसको आप एसी के रेंज में ही लगाइए ताकि वो उसका रेंज थोड़ा ज़्यादा लगता है, क्योंकि अगर डीसी पे लगाएंगे तो उसमें मीटर शो भी कर सकता नहीं भी कर सकता। तो इसीलिए हमने 10 वोल्ट का रेंज में लगाने से वो आपको परफेक्ट पता चल जाता है कि बेस वोल्ट काम कर सकता है। तो ये देखिए मेरा रीडिंग जा रहा है, एक वोल्ट के आसपास जा रहा है, तो बेस का वोल्ट का काम सही हुआ लग रहा है। तो आप इसका ट्रांजिस्टर लगाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसका आउटपुट वोल्टेज बना या नहीं बना, क्योंकि इसमें तो हो जाना चाहिए हंड्रेड परसेंट होना चाहिए, क्योंकि स्विचिंग वोल्ट हमारे पास बन गया है और लगता है हमें ट्रांजिस्टर लगा देना चाहिए। तो हमने ट्रांजिस्टर लगा दिया और सोल्डिंग भी कर लिए हैं। और सोल्डिंग करने के बाद अब देखते हैं इसको फिर आउटपुट चेक करेंगे कि इसका वोल्टेज हमारा सही हुआ है या नहीं हुआ है। तो हमने इसमें सोल्डिंग कर चुके हैं। कभी भी transistor शॉर्ट सर्किट कुछ भी हो जाता है तो पहले आप खोल के उसे अलग कर दीजिए और उसके बाद आप बेस वोल्ट पे फोकस कीजिए। बेस वोल्ट आपको एक वोल्ट के आसपास होना चाहिए। एक वोल्ट अगर आपका आ जाता है तो परफेक्ट आपका काम कर सकता है। और इसको पहले 110 वोल्ट का जहाँ है यहाँ पर इसको पहले चेक करेंगे और यहाँ पर से जो रेजिस्टेंस है इसको जंपर वाला रेजिस्टेंस इसको हम पहले ओपन करते हैं ताकि हमारा 110 वोल्ट का रिजल्ट इसमें पहले देख लेते हैं। कहीं वोल्टेज ज़्यादा कम बेसी होता है तो आउटपुट में ना चल जाए और उसमें कभी एच में ज़्यादा वोल्ट जाए तो कुछ खराबी होने का चांस होता है। तो पहले हम यही कन्फर्म कर लेते हैं कि हमारा आउटपुट वोल्टेज सही बना या नहीं बना। तो यहाँ का जंपर रेजिस्टेंस जो है तो उसको खोल लेते हैं और खोलने के बाद इसको हम लोग चेक करेंगे वोल्टेज कितना आ रहा है नहीं आ रहा है। तो ये हमने खोल दिए हैं और आखिरी इसको पहले पावर दे के आप देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। दिक्कत तो नहीं होना चाहिए, सब ठीक ठाक हो गया है। और इसमें अभी लगाते हैं पावर दे के और वोल्टेज आउटपुट इसका चेक करते हैं, हमारा आउटपुट वोल्टेज बना या नहीं बना। पावर सप्लाई जब रेडी होने के बाद आउटपुट चेक करिए, फिर सप्लाई डालिएगा। तो देखते हैं इसको अब कितना वोल्टेज दे रहा है कि नहीं दे रहा है। और हमने पावर दे चुके हैं और थोड़ा सा रुकिए, इसमें नहीं अब कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, अगर कहीं कुछ दिक्कत हो सकता है। तो ये हमारा वोल्टेज अभी भी मीटर पे शो नहीं हो रहा है, तो कहीं लीड जो लगा ठीक से, ये देखिए वोल्टेज हमारा सही आ रहा है। ये देखिए एक सात वोल्टेज आ रहा है इसका आउटपुट। तो ये हमारा ट्रांजिस्टर काम कर गया। तो आप भी इस तरीके से काम करेंगे तो ये वोल्टेज आपको बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगा और शॉर्ट सर्किट या सामान ख़राब होने का चांसेस कम रहता है। और नहीं तो ट्रांजिस्टर उड़ते रहेगा और फिर लगाता रहिएगा और फॉल्ट खोजते रहिएगा, उसमें दिक्कत हो जाता है। और ये देखिए 20 वोल्ट इसका जितना चार वोल्ट है, चार गो वोल्टेज है ऑडियो आईसी एंड हॉरिजॉन्टल का जो ड्राइवर में जाता है, सबका वोल्टेज परफेक्टली काम कर रहा है। और ये देखिए आठ वोल्ट, बारह वोल्ट, बीस वोल्ट और एक सौ दस के आसपास आ रहा है। और हमारा यह काम सही हो गया। आज के लिए वीडियो यहीं तक के लिए, और नेक्स्ट वीडियो फिर लेके आएंगे। तब तक के लिए जोहार, जय हिंद, नमस्ते, धन्यवाद।